मैं राजीव लोचन शुक्ल जी से अनुरोध करता हूँ कि वो अपना, अपनी जो चर्चा है वो यहाँ पर हमारे सामने रखिए संक्षेप में। <laughs>
यहाँ पता लगा कि मुझे भाषा दृष्टि पर बोलना है और मैं अपनी बात संक्षेप में कहूँगा, आपके धैर्य की परीक्षा नहीं लूँगा। शमशेर जी की बात करने से पहले हम ये चर्चा करें कि शमशेर जी की जो भाषा है वो मौन की भाषा है, इसीलिए कहते हैं कि बात बोलेगी हम नहीं। और इसी तरह नरेश मेहता की भी एक कविता है, तुम मेरा मौन हो। और ये फ्रेंच के एक साहित्यकार थे, आलोचक, उनका कहना था कि language speaks not author. Shamsher ji अपनी बात पहले स्वयं से बहुत संवाद करते हैं और खामोश रहते हैं, उसके बाद वो उसकी अभिव्यक्ति करते हैं शब्दों के माध्यम से। विट्गेन्स्टाइन का कथन यहाँ द्रष्टव्य है, जहाँ मनुष्य बोल नहीं सकता वहाँ वह अवश्य ही मौन रखे। प्रत्येक संवेदनशील व्यक्ति अपनी उसकी एक निज की भाषा होती है और उससे निरंतर जूझता है और संदर्भ के अनुकूल अपनी भाषा को समर्थ बनाने का प्रयास करता है। शमशेर की भाषा दृष्टि को समझने के लिए हमें शमशेर के व्यक्ति और रचनाकार उन दोनों को समझना होगा और उससे साक्षात्कार करना होगा। भाषा संबंधी उनकी जो समझ और भाषा व्यवहार के विषय में जो उनका विचार है, उन्होंने रंजना गड़े को जो इंटरव्यू दिया उससे हम काफ़ी कुछ समझ सकते हैं। इंटरव्यू में एक प्रश्न के उत्तर में वे कहते हैं कि असल में मेरी दृष्टि शिल्प पर पहले से ही ज़्यादा रही। I am very conscious of style. मैं बचपन से ही उर्दू हिंदी को तुलनात्मक दृष्टि से भी पढ़ता था, इंग्लिश से भी उन्हें कंपेयर करता था। मैं ग्रामर पर बहुत ध्यान देता था, यानी भाषा की व्याकरणिक संरचना पर उनका बहुत जोर था कि भाषा व्याकरण के माध्यम से क्या कहती है। It was a joy for me, always a joy. My imagination had been awakened from the beginning.
ग्रामर पर बहुत ज़्यादा ध्यान देता था, यानी भाषा की व्याकरणिक संरचना को अच्छी तरह से समझना चाहता था और इसी का शायद फल है कि वे व्याकरणिक चिन्हों को बहुत अच्छी तरह से अपनी कविता में इस्तेमाल करते हैं और वो अभिव्यक्ति का साधन है, व्याकरणिक चिन्ह होते हुए भी। शायद यही कारण है कि उन्होंने भाषिक दृष्टि से अव्यय, सर्वनाम, समुच्चय बोधकों और क्रिया रूपों का पुनरावृत्ति के साथ सफल और सार्थक प्रयोग किया है। भाषा संरचना में सर्वनामों का उपयोग वे निकटता और अपनत्व व्यक्त करने के लिए करते हैं। प्रेमी प्रेमिका के सामीप्य के लिए करते हैं। हाँ, कविता उनकी है, हाँ तुमसे तुमसे प्रेम करो जैसे मछलियाँ लहरों से करती हैं, जिनमें वे फंसने नहीं आती, तुम मुझसे प्रेम करो जैसे मैं तुमसे करता हूँ। प्रेम शमशेर जी के यहाँ जो सर्वनाम हैं वे पात्रों के रूप ग्रहण कर लेते हैं। मैंने उससे पूछा, उसने मुझसे पूछा, कब? मैंने कहा, उसने मुझसे कहा, समय अपना राग है। अव्ययों का प्रयोग वे अपनी संवेदना व व्यथा के घनीभूत के लिए आह का प्रयोग करते हैं। पढ़ लेते आप, पढ़ लेते आप, प्रश्नवाचक चिन्ह है। यदि लिखता मैं बार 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 केवल वह एक नाम, एक नाम, एक नाम, आह। इसी प्रकार वे लो या देखो के व्यंजनात्मक अर्थ में प्रयोग के लिए और शब्द का इस्तेमाल करते हैं। और जादू टूटता है इस उषा का अब सूर्योदय हो रहा है। शब्दों के पुनरावर्तन द्वारा वे किसी भी भाव को सहज ही व्यक्त कर देते हैं। बिंबों प्रतीकों के माध्यम से अतिरिक्त भी अपनी एक कविता में वे जल की विशदता का वर्णन कर देते हैं। फेन फूलों से गुथी हुई सागर लटों के बीच बीच थाह लेता विशद जल, विशद जल, विशद विशद। एक और प्रयोग देखें, मौत कोई सेंटिमेंट की चीज़ नहीं, हर व्यक्ति के लिए मौत हमारी आंखों में अचानक देखती है, अचानक देखने लगती है। अचानक का प्रयोग दो बार करते हैं, एक साधारण शब्द को वो विशिष्ट बना देते हैं।
शमशेर जी के लिए यह कहा जाता है कि बड़े मुश्किल कवि हैं और आसानी से समझ में नहीं आते। और भाषा की दृष्टि, भाषा के विषय में उन, उर्दू के बारे में उनका बहुत ही सोचा समझा स्पष्ट मत है। वे अपने इंटरव्यू में कहते हैं, मैं ऐसा मानता हूँ कि उर्दू गद्य मैं ऐसा मानता हूँ कि उर्दू गद्य ज़्यादा रिफाइंड और अच्छा है। It has a finer quality of poetry. ज़रूरी बात ये ढूंढना है कि लेखन में ऐसी चीज़ क्या है जो उसे क्वालिटी देती है। शमशेर की चिंतन की भाषाएं, चिं, चिंतन जब शमशेर करते हैं तो वो अंग्रेज़ी में करते हैं, उर्दू में करते हैं, उसको वो अभिव्यक्ति हिंदी में देते हैं। ये एक बड़ी चमत्कारिक बात है कि आदमी सोचता अंग्रेज़ी में है, उर्दू में है, उसको अभिव्यक्त हिंदी में करता है और उसको ट्रांसलेट करता है और उस ट्रांसलेशन की सीमाओं को भी वे बताते हैं कि कविता मेरे सामने एक फ्लैश की तरह आती है। मेरी अधिकतर कविताएं ऐसी ही आती हैं और सारी कविताएं अपनी भाषा के साथ शब्दों के निश्चित क्रम में साथ के साथ आती हैं। कई बार कविताएं सीधे अंग्रेज़ी में आती हैं और वे इस अंग्रेज़ी में आई हुई कविता के रूप में उदाहरण देते हैं यामा कवि के प्रति। कविता का उल्लेख करते हैं। वे कविता का हिंदी अनुवाद कविता की इंस्पायरेशन रहते रहते ही कर डालते हैं। वे कहते हैं क्योंकि अंग्रेज़ी में रखकर उसका कोई अर्थ नहीं रह जाता। It will not be read, why should anyone consider it good in English. असल में बात यह है ना, the idiom of the language is not there, उसकी पोइटिक वैल्यू खो जाती है अगर वह अंग्रेज़ी में है। यानी भाषा के मुहावरे के प्रति वे बेहद सजग हैं। उनका ये मानना है कि जो भाषा, जिस भाषा का जो मुहावरा है, कविता उसी मुहावरे में की जानी चाहिए। उर्दू का मुहावरा उन्होंने पकड़ा, वो इसलिए बहुत आ, सफल गज़लकार हैं कि उन्होंने गज़ल के मिजाज को पकड़ा था, गज़लियत को पकड़ा था। और जब वे मुक्त छंद की कविता करते हैं तो भाषा उनकी जो रूप, काव्य रूप वे ग्रहण करते हैं, उसी काव्य रूप के अनुरूप उनकी भाषा होती है। इसीलिए वे हिंदी या उर्दू में समान रूप से अभिव्यक्ति करते हैं और ऐसी अभिव्यक्ति जो पाठक या श्रोता तक सीधे असर करे।
गज़ल की गज़लियत को कायम रखते हैं। हिंदी कविता की प्रस्तुति उसी के मुहावरे में करते हैं, चाहे कविता छंदबद्ध हो या मुक्त छंद हो। काव्य भाषा की प्रगति और प्रस्तुति के प्रति शमशेर अत्यंत सजग हैं। उनका मानना था कि कई बार इंटरव्यू में कहते हैं कि कई बार the poetry within the poem is lost when it is translated into Hindi. अगर अनुवाद के माध्यम से कोई चीज़ जा रही है तो उसका काव्यत्व नष्ट हो सकता है, इसके पूरे पूरे इम्कानात हैं, पूरे पूरे चांस हैं। शब्दों की अर्थव्याप्ति ही भाव ग्रहण कराती है, उनकी भाषा अनुभव संवेद्य है। शमशेर की कविता और भाषा को पाठक के, पाठक से संदर्भ बोध की मांग करती है। अगर पाठक के पास कविता का संदर्भ बोध नहीं है तो वो उनकी कविता को नहीं समझ सकता। एक स्वनामधन्य आलोचक हैं शंभुनाथ जी, उनका ये कहना है कि शमशेर जी की जो कविता है वो असंबद्धता का उसमें दोष है और वे शब्दों से खिलवाड़ करते हैं। शब्दों से खिलवाड़ वही कर सकता है जो भाषा के मर्म को जानता है, भाषा के व्याकरण को जानता है। हर एक आदमी के बस की बात नहीं है कि वो शब्दों से खिलवाड़ करे। तो वो संदर्भ बोध की मांग करती है। उनके भाषिक प्रयोगों और जटिल संरचना पर प्राय आक्षेप किया जाता है। उसका कारण यही है कि उनका वह पाठक जो कवि के संदर्भ बोध से तादात्म्य स्थापित नहीं कर पाता, शमशेर को दुरूह और जटिल कवि के रूप में पाता है। संवेदना की भाषा और भाषा की संवेदना को पाठक जितना पकड़ पाता है, वह शमशेर के काव्य को उतना ही सरस और अपनी संवेदना के निकट पाता है। शमशेर संवेदना की भाषा और भाषा की संवेदना के कवि हैं। धन्यवाद आपको, बहुत बहुत धन्यवाद।